वीडियो पर पहली बार आए हो तो वीडियो को सबसे पहले लाइक कर दे, चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब करके बाजू में दिखने वाले घंटे को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर दे।
वीवो टेक्नोलॉजी इन्वेंशन के अंदर इतने तगड़े तगड़े इनोवेशंस लॉन्च करते जा रहे हैं, शायद कोई टक्कर दे सकता है तो अभी के लिए कोई भी नहीं। या फिर आईफोन जैसे बड़ी कंपनी देख लो, आपको 48 मेगापिक्सल्स कैमरा चिपकाने में लगे हुए हैं, या फिर सैमसंग को देख लो, फोल्डेबल स्मार्टफोन बनाने में लगे हुए हैं। पर वीवो फ्लाइंग ड्रोन मैकेनिज्म के साथ साथ एक अलग तरह की पॉपअप कैमरा जूमिंग स्मार्टफोन के ऊपर काम कर रहा है। यहाँ पर ये फोल्डेबल से लेकर रोलेबल स्मार्टफोन भी बना रहे हैं। पर इन सब के बारे में और एक बार बात करेंगे, पर अभी के लिए वीवो कैमरा फ्लाइंग ड्रोन के बारे में अगर बात करें तो ये दुनिया की पहली ऐसी स्मार्टफोन ब्रांड होगी, कॉन्सेप्ट इनटू रियलिटी में लेकर आने वाला एक फ्लाइंग ड्रोन मैकेनिज्म स्मार्टफोन हो सकता है। भारत के अंदर ड्रोन उड़ाना परमिशन है या फिर नहीं, पर एक मिनी ड्रोन ही फोन के अंदर आ जाएगा तो क्या भारत के अंदर आप लोग इस स्मार्टफोन को बाय करना पसंद करोगे या फिर नहीं? कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स कर दो। अगर बात करें इसकी मैकेनिज्म की, देखो प्राइमरी कैमरा सेंसर इस स्मार्टफोन के अंदर 200 मेगापिक्सल्स की दी जाएगी। बिना कोई फालतू के सेंसर इस स्मार्टफोन के अंदर नहीं होगा, क्योंकि एक ही सेंसर दिया जाएगा फेस डिडक्शन मोड। जैसी हवा के अंदर टेक ऑफ करेगा ये आपके फेस के साथ इधर उधर ऑटोमेटिकली घूमता रहेगा। और एक एप्लीकेशन आपके फोन के अंदर दी जाएगी जिसकी मदद से आप इसको आराम से लेफ्ट राइट अप डाउन जहां पे चाहे वहां पे इसको उड़ा सकते हो। है ना काफी मजेदार। वैसे ही मजा मिलेगा आपको इस चैनल को सब्सक्राइब और घंटे को दबाकर जल्दी से दबा दो। अगर फैंस देखा गया तो टोटली चार फैंस इस मिनी ड्रोन के अंदर होंगे जो काफी पावरफुल होंगे, काफी दूर तक भी ये ड्रोन उड़ सकता है। अगर बैटरी परफॉर्मेंस की बात करें तो ड्रोन के अंदर कितना होगा अभी के लिए कुछ इंफॉर्मेशन नहीं है, पर स्मार्टफोन के अंदर सिक्स थाउजेंड एम एच की बैटरी परफॉर्मेंस दी जाएगी और इसको चार्ज करने के लिए 67 वोल्ट की भी सपोर्ट मिलने वाली है। काफी पावरफुल चिपसेट स्मार्टफोन के अंदर दी जाएगी। क्वालकॉम की Snapdragon 8 जेन 3 processor smartphone के अंदर हो सकता है, जो ये एक्सक्लूसिव फर्स्ट टाइम एवर इसी स्मार्टफोन में देखने के लिए मिल सकते हैं, क्योंकि इतना तगड़ा फ्यूचर ये लोग दे रहे हैं तो इतनी तगड़ी पावरफुल भी processor होना बेहद जरूरी है। 6.9 इंचेस की full H D plus super AMOLED display दी जाएगी। कंटेंट स्ट्रीमर के लिए आपको काफी पावरफुल एक्सपीरियंस स्मार्टफोन दे सकते हैं, क्योंकि 144 हर्ट्ज की Super AMOLED display मिलने वाली है। और एक हाई वेरिएंट के अंदर 2 के पैनोला डिस्प्ले हो सकता है कहा जा रहा है, पर देखेंगे आने वाले दिनों में क्या कुछ नया हो सकता है। पर सेल्फी कैमरा की बात करें तो 48 मेगापिक्सल की सेल्फी स्नैप पर इस स्मार्टफोन के अंदर दी जाएगी। सबसे अच्छी बात 3.5 mm ऑडियो जैक मिलने वाला है। आप में से काफी सारे लोग इसकी प्राइसिंग को पूछ रहे थे, तो इसकी अप्रोक्सीमेट अभी के लिए प्राइस प्रेडिक्शंस के हिसाब से कहा गए तो लगभग सिक्सटी टू सेवेंटी थाउजेंड हो सकता है। यूएसबी टाइप सी पोर्ट जो भी सेंसर होना चाहिए सब कुछ दी जाएगी। रैम वेरिएंट के बारे में ज्यादा कुछ इंफॉर्मेशन बाहर नहीं है, जैसे इसके बारे में और भी इंफॉर्मेशन निकल कर बाहर आएगा तुरंत आपको मैं बता दूंगा। तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब करना ना भूलिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।